क्या वाकई में हम सभी की आंखों का पानी पूरी तरह से सूख चुका है? हमारे देश की बेटियों के साथ जो हुआ उसको हम इतनी आसानी से भुला सकते हैं? दोस्तों, ये सवाल vinesh phogat ने अभी कुछ देर पहले अपने ट्विटर अकाउंट पर पूछे हैं और जो बातें उन्होंने कही हैं वो वाकई हिला देने वाली हैं। ये ऐसी बातें हैं जो सत्ता में बैठे लोगों के साथ साथ हम एक समाज के तौर पर लोगों को भी आईना दिखाती हैं। एक लंबा चौड़ा पोस्ट vinesh phogat ने अभी कुछ देर पहले ट्वीट किया है जो उनकी व्यथा बताता है, बताता है कि कैसे खुद पर हुए अत्याचार, यौन शोषण के आरोप लगा रही महिला पहलवानों का भद्दा मजाक इस समाज में बनाया जा रहा है, न्यूज़ चैनलों की डिबेटों में बनाया जा रहा है, सत्ता में बैठे लोगों द्वारा बनाया जा रहा है और अब इस हद तक की ज्यादती उनके साथ हो रही है कि वो अपने मेडल गंगा में बहाने को तैयार हैं। दोस्तों, vinesh phogat ने कुछ देर पहले ट्वीट किया है, बहुत लंबा चौड़ा ट्वीट है, उसकी कुछ अंश मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ। अट्ठाईस मई को जो हुआ आप सबने देखा, पुलिस ने हम लोगों के साथ क्या व्यवहार किया है, हमें कितनी बर्बरता से गिरफ्तार किया। हम शांतिपूर्ण आंदोलन कर रहे थे, हमारे आंदोलन की जगह को भी पुलिस ने तहस नहस कर दिया। इसके बाद एक लंबा पोस्ट vinesh phogat ने लिखा है कि टीवी पर महिला पहलवानों को असहज कर देने वाली घटनाओं को कबूल करके उनको ठहाकों में तब्दील किया जा रहा है, यहाँ तक कि पॉस्को एक्ट को बदलने की बात भी सरेआम की जा रही है। आगे vinesh phogat ये भी लिखती हैं कि कल पूरा दिन महिला पहलवान पुलिस से छिपती हुई खेतों में यहाँ वहाँ भटक रही थी और तंत्र को जिस उत्पीड़क को पकड़ना था, यानी कि बृजभूषण शरण सिंह को पकड़ना था, वो खुलेआम संसद में सफेद कुर्ता पहनकर मुस्कुराते हुए फोटो खिंचा रहे थे। आगे vinesh phogat उस सवाल का जवाब भी देती हैं जो बार-बार उनसे पूछा जाता है कि खिलाड़ी बार-बार कहते हैं कि मेडल लौटा देंगे, मेडल लौटा देंगे, तो मेडल क्यों नहीं लौटा देते वो? तो उसका जवाब देती है vinesh phogat कि अब लग रहा है कि गले में सजे इन मेडलों का कोई मतलब नहीं रह गया, इनको लौटाने की सोचने भर से हमें मौत लग रही है, लेकिन अपने आत्मसम्मान के साथ समझौता करके भी क्या जीना। आगे Medals लौटाने की बात पर vinesh phogat कहती हैं कि सवाल आया कि किसे लौटाएं, हमारी राष्ट्रपति को जो खुद एक महिला हैं। मन ने ना कहा क्योंकि वो हमसे दो किलोमीटर दूरी पर बैठी देखती रही लेकिन कुछ भी नहीं बोली। हमारे प्रधानमंत्री को जो हमें अपने घर की बेटियां बताते थे, मन नहीं माना क्योंकि उन्होंने एक बार भी अपने घर की बेटियों की सुध बुध नहीं ली, बल्कि नई संसद के उद्घाटन में हमारे उत्पीड़क को बुलाया और वो तेज सफेदी चमकदार वाले कपड़ों में वहां फोटो खिंचवा रहा था। उसकी सफेदी हमें चुभ रही थी, मानो कह रही हो कि मैं ही तंत्र हूं। दोस्तों, इसके आगे vinesh phogat अपने पोस्ट में लिखती हैं कि हम अपने मेडलों को गंगा में बहाने जा रहे हैं क्योंकि वो गंगा माँ है। जितना पवित्र हम गंगा को मानते हैं उतनी ही पवित्रता से हमने मेहनत कर इन मेडलों को हासिल किया है। ये मेडल हमारे देश के लिए ही पवित्र हैं और पवित्र मेडल को रखने की सही जगह पवित्र माँ गंगा ही हो सकती है। उसके आगे पोस्ट में साफ तौर पर vinesh phogat लिखती हैं कि मेडलों को गंगा में बहाए जाने के बाद हमारे जीने का कोई मतलब नहीं रह जाता, इसीलिए इंडिया गेट पर हम आमरण अनशन पर बैठ जाएंगे। इंडिया गेट हमारे उन शहीदों की जगह है जिन्होंने देश के लिए अपना देह त्यागा। आज शाम छह बजे हम हरिद्वार में अपने मेडल गंगा में प्रवाहित कर देंगे। इस महान देश के हम सदा आभारी रहेंगे। तो कुछ इस तरह से vinesh phogat ने अपनी व्यथा इस पोस्ट के जरिए बताई है कि अब कोई विकल्प नहीं बचा उनके पास, इसीलिए वो मेडल जिसे जीतने के लिए खिलाड़ी जी जान लगा देता है, अपना खून पसीना एक कर देता है, हर तरह से अपने आप को झोंक देता है, वो मेडल वो गंगा में बहा देंगे आज शाम छह बजे और उसके बाद उनके जीने का कोई मतलब नहीं रह जाता और वो आमरण अनशन पर बैठ जाएंगे इंडिया गेट पर। दोस्तों, जो पोस्ट vinesh phogat ने शेयर किया है, बिल्कुल ऐसा ही पोस्ट Sakshi Malik और बजरंग पूनिया ने भी अपने सोशल मीडिया हैंडल से शेयर किया है। क्या अब भी पूरा का पूरा सरकारी तंत्र बैठा बैठा ताकता रहेगा? क्या अब भी हमारी बेटियों के साथ इंसाफ नहीं होगा? क्या मांग रही है देश की बेटियां? यही कि जिस पर वो आरोप लगा रही है, जिस पर केस भी दर्ज हो चुका है गंभीर धाराओं के तहत, उस बीजेपी सांसद को गिरफ्तार कर लिया जाए, क्या ये इतना मुश्किल है? दोस्तों, आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं? comment बॉक्स में जरूर लिखें। चैनल को ज्वाइन भी करें और सब्सक्राइब भी।